हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bhindi masala की बहुत ही सिंपल और बेसिक मसालों के साथ झटपट बनने वाली ये recipe. तो इसके लिए मैंने अप्रॉक्स ये 400 ग्राम bhindi ली है। भिंडियों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसे सुखाकर इस तरीके से मैंने इसे छोटे साइज़ में कट कर दिया है। इसके बाद मैंने एक फ्राई पैन लिया है। फ्राई पैन में सरसों का तेल डाला है। जब ये तेल गर्म हो जाए, इन सभी भिंडियों को इसमें ऐड कर दिया है और साथ ही एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसके बाद मैंने इन भिंडियों को अप्रॉक्स 80 परसेंट तक पकाया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। जब ये bhindi 80 परसेंट तक पक जाए, इसे मैंने निकाल लिया है फ्राई पैन से। इसके बाद मैंने मसाला रेडी किया है, जिसके लिए मैंने एक फ्राई पैन में सरसों का तेल ऐड किया है। जब ये गर्म हो जाए, इसमें आधा चम्मच जीरा डाला है, थोड़ी सी हींग। इसके बाद मैंने इसमें तीन medium size प्याज को लंबे साइज़ में कट करके इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने इन प्याज को बिल्कुल दो से तीन मिनट तक पकाया है। दो से तीन मिनट बाद जब ये प्याज सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड किया है। इस पेस्ट को मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है प्याज में। मिक्स करने के बाद मैंने इसे पाँच से सात मिनट तक के लिए लो फ्लेम पे अदरक को और प्याज को पकाया है। इसके बाद एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है सारे मसालों को इसमें। मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट पकाया है मसालों को। उसके बाद मैंने इसमें चार medium size के टमाटर को मिक्सी में ग्राइंड करके इसमें ऐड कर दिया है और साथ ही इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ऐड करने के बाद मैंने इसे 10 मिनट तक अप्रॉक्स पकाया है। जब हमारे टमाटर जो है वो पक जाएँ, इसके बाद मैंने इसमें आधा कप दही ऐड किया है। दही ऐड करने के बाद मैंने इसे अप्रॉक्स दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाया है दही को, ताकि जो हमारी दही है वो अच्छे से पक जाए। इसके बाद मैंने इसमें जो है अपनी फ्राइड bhindi ऐड की है। इस bhindi को मैंने अच्छे से इस मसालों में मिक्स कर लिया है। इसके बाद मैंने इसे 10 मिनट तक के लिए पकाया है। 10 मिनट बाद जब हमारी bhindi पक जाए, इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच garma masala ऐड किया है। तो बस हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल बनके रेडी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए सर्व करते हैं इसको।
तो बिल्कुल सिंपल मसालों के साथ बहुत ही जल्दी बनने वाली ये recipe है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिना लहसुन के भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। तो अगर आपको ये मेरी recipe पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।